हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका StudyIQ IAS Hindi platform पर। अभी हम लोग बातचीत करने वाले हैं कि UPSC के बदलते ट्रेंड को यदि आप समझ गए तो आपकी आईएएस परीक्षा की जीएस की तैयारी और आसान हो जाएगी। इसे हम कैसे समझें, इसी के ऊपर हम लोग एक एक करके बातचीत करेंगे। दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि जीएस के पाठ्यक्रम को यदि हम प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के स्तर पर देखें तो इसे दो हिस्सों में डिवाइड करके देखते हैं, जहां पीटी में ये एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका ये निभाता है, वहीं मेंस में इसका वेटेज लगभग 1000 मार्क्स का माना जाता है और इस 1000 मार्क्स के आधार पर जो आपका अंक है ये निर्धारित करता है कि आप परीक्षा में अव्वल आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, आपकी रैंक अच्छी आ रही है या नहीं आ रही है। इसलिए जीएस की भूमिका निश्चित तौर पर बहुत अधिक हो जाती है। वहीं दूसरी तरफ प्रारंभिक परीक्षा में सीसेट की भी भूमिका होती है, जिसके अंतर्गत क्वालिफाइंग मार्क्स लाना बहुत ज़रूरी हो जाता है। लेकिन आज की चर्चा में हम लोग जीएस के बारे में विशेष करके बातचीत करेंगे कि आखिर जीएस की तैयारी आपकी कैसी होनी चाहिए और UPSC ने बीते वर्षों में जीएस के प्रश्न को लेकर के, प्रश्न की प्रकृति को लेकर के जो बदलाव किए हैं, इस मद्देनज़र आपको क्या कुछ सावधानी से समझने की ज़रूरत है। दोस्तों, जीएस के अंतर्गत सामान्य तौर पर दो हिस्सों में हम विभाजन देखते हैं, जहां एक तरफ परंपरागत विषय, वहीं दूसरी तरफ अद्यतन यानी कि करंट अफेयर्स को देखा जाता है। परंपरागत विषय के अंतर्गत इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र जैसे जो तमाम विषय हैं, इनके आधारभूत और एडवांस समझ को सबसे पहले ध्यान में रखने की आवश्यकता है। आधारभूत समझ का मतलब यह हुआ कि आप हर एक विषय के हर एक टॉपिक को बेसिक तौर पर समझने की कोशिश कीजिए कि इसमें क्या कहा गया है, क्यों कहा गया है, इसका अर्थ क्या होता है। हर एक शब्द के मतलब को समझिए, हर एक शब्द के मायने को समझिए, उसके उद्देश्य को समझिए। उदाहरण के तौर पर यदि हम फंडामेंटल राइट्स की बात करते हैं तो फंडामेंटल राइट का मतलब क्या होता है, फंडामेंटल राइट को फंडामेंटल क्यों कहा जाता है, है ना? क्या ये सांविधिक अधिकार है या फिर संवैधानिक अधिकार है? सांविधिक अधिकार और संवैधानिक अधिकार का मतलब क्या होता है, क्या इसमें कोई समानता है या फिर दोनों में अंतर है? और तब फिर आपको इसके अंतर्गत जो भी बातें कही गई हैं उसके बारे में जानने समझने की ज़रूरत हो जाती है। तो इस तरीके से आपको बेसिक कंटेस्ट के साथ साथ, बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ जो भी उसके बारे में अद्यतन जानकारियां हैं उसको भी ध्यान में रखने की आवश्यकता हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ एक पहलू तो आपको समझना होगा कि परंपरागत विषयों के बारे में हर एक विषय, इतिहास हो, भूगोल हो, पॉलिटी हो, इकोनॉमी हो, इन सभी के बेसिक और एडवांस्ड जो भी नॉलेजेस हैं, जो भी कंटेंट्स हैं आपके पास में, ये आप और बेहतर से बेहतर तरीके से पढ़ते रहें, रिवाइज करते रहें, ताकि आप चीज़ों को अच्छे से कैलकुलेट कर सकें, उसको अच्छे से समझ सकें।
इसके अलावा जो दूसरा पक्ष है वो है अद्यतन जानकारी का, जो कि करंट अफेयर्स से जुड़ा हुआ होता है। इसमें ध्यान रखिएगा कि किसी भी क्षेत्र में कोई भी घटना हो रही है, कोई भी घटना, चाहे वह कोई भी क्षेत्र हो, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कोई घटना घट गई हो, राष्ट्रीय स्तर पर कोई घटना घट गई हो, स्थानीय स्तर पर कोई कोई घटना घट गई हो जिसका कोई ना कोई राष्ट्रीय या फिर अंतर्राष्ट्रीय इम्पैक्ट पड़ सकता है, तो ऐसे में हम उसके बारे में जानने की कोशिश करें कि आखिर क्यों ऐसा हुआ। इसके अलावा हमें यह समझना चाहिए कि आखिर इसके क्या प्रभाव हो सकते हैं। इसके अलावा यदि एज सच कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल एस्पेक्ट उससे जुड़ा हुआ है, संवैधानिक पहलू उससे जुड़ा हुआ है, तो उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। इसके साथ साथ आपको लोकेशन के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। मान लीजिए कि कोई भी घटना घटी जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बहुत ही महत्वपूर्ण मानी गई, तो वो घटना कहाँ पर घटी। जैसे कि मान लीजिए कोई ज्वालामुखी विस्फोट हुआ, जैसे कहीं पर कोई भूकंप आ गया, जैसे पर कोई बहुत बड़ी प्राकृतिक त्रासदी हो गई, बाढ़ आ गई, भूकंप आने की वजह से बहुत बड़ा नुकसान हुआ। इन सभी को आपको समझने की ज़रूरत होगी कि आखिर वहाँ पर ऐसी स्थिति क्यों आ गई और साथ ही वह जो लोकेशन है वो कहाँ पर है, क्योंकि एग्जामिनेशन में लोकेशन को बेस करते हुए सवाल बन रहे हैं। तो आपको अपनी मैपिंग का जो अध्ययन है वो और अधिक मजबूत करने होगा। जो आज की गतिविधियां चल रही हैं उसके आधार पर आपको इसको बेहतर तरीके से पढ़ने की ज़रूरत है। ठीक है, इसके अलावा जो भी विज्ञान प्रौद्योगिकी के स्तर पर हाल के समय में कुछ बदलाव हुए हैं, कुछ नई बातें आपको देखने को मिली हैं, सुनने को मिली हैं, उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। जैसे कि हम लोगों ने बीते कुछ समय से चैट जीपीटी के बारे में खूब सुना है, वैसे ही हाल के समय में कई सारी वैक्सीन्स डेवलप की गई हैं या फिर वैक्सीन्स के इस्तेमाल को लेकर कर के वाद विवाद जैसी स्थितियां पनप रही हैं। जैसे कि हाल के समय में हम लोगों ने देखा कि भारत में जो मसाले बनाए जाते हैं उसमें कुछ कार्सिनोजेन जैसी स्थितियां देखी जा रही हैं, जिसके कारण कैंसर होने की संभावना हो सकती है। तो ये सब अद्यतन गतिविधियां हैं, अद्यतन जानकारियां हैं और ये इसलिए महत्वपूर्ण हो जाती हैं आपको समझना, ताकि इनसे यदि सवाल बन जाए, इससे इनके यदि किसी भी पहलू को लेते हुए सवाल पूछ लिया जाए तो फिर आप बेहतर तरीके से उत्तर दे सके। तो विज्ञान प्रौद्योगिकी के स्तर पर कोई गतिविधि हो रही है, पर्यावरणीय गतिविधि के स्तर पर कुछ भी आपने जाना है, देखा है, सुना है, तो वो आपके पास में होना चाहिए। इसके अलावा किसी भी अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की कोई भी गतिविधि हुई है, कहाँ पर वो सम्मेलन हुआ, उसकी थीम क्या थी और क्या निर्णय लिए गए, क्या घोषणा पत्र जारी किया गया, उस घोषणा पत्र में क्या बातें कही गई हैं, क्या भारत उस घोषणा पत्र का हिस्सा है या नहीं है, क्या भारत उस सम्मेलन का हिस्सा है या नहीं है, उस सम्मेलन में किन किन देशों की शिरकत हुई और यदि वो सम्मेलन आयोजित किया गया किसी समूह के लेवल पर तो उस समूह में कौन-कौन से देश शामिल हैं, क्या भारत उस समूह में शामिल है या नहीं है, इन तमाम जानकारियों के साथ आपको तैयार होना चाहिए। साथ ही कोई भी यदि समझौता हुआ तो भारत की उसमें भूमिका है या नहीं है, भारत उस समझौते को लेकर के क्या अपना आग्रह रखता है, भारत यदि समझौते में शामिल है तो भारत का क्या कंट्रीब्यूशन है उसमें, इन तमाम बातों को आपको समझने की ज़रूरत होगी। और तब जाकर के आप जीएस की जो बेहतर तैयारी है, बेहतर परफॉर्मेंस है, वो आप कर सकते हैं, है ना। तो आपको इन सभी पहलुओं का ध्यान रखना होगा, तब हम इस स्थिति में पहुंच सकते हैं कि हाँ भाई ठीक है, अब जीएस में कहीं से भी कुछ भी पूछ दे तो हम बताने की स्थिति में हैं। कहीं पर भी आपको हिचक नहीं होगी, हेजिटेशन नहीं होगा कि जीएस की तैयारी नहीं है। कई बार बच्चों में एक जो शिकायत मिलती है कि जीएस की तैयारी में हम क्या पढ़ें, क्या छोड़ें, कैसे हम उसको कैच करें, कौन से सब्जेक्ट को, कौन से टॉपिक को जब सबसे ज़्यादा फोकस करें, इसको लेकर के भी परेशानी होती है। ऐसे में जो मैंने आपको तरीके बताए हैं, इन तरीकों को यदि आप फॉलो करते हैं तो निश्चित तौर पर इससे आपको आने वाले समय में फ़ायदा होगा। और बड़ी बात एक ये है कि आप इसको ज़रूर मोर देन रिवाइज कीजिए। जो भी आप पढ़ें, जितना भी आप पढ़ें, उसको आप मोर देन रिवाइज करते हैं तो निश्चित तौर पर उससे आपकी जो जानकारी है और दुरुस्त हो जाती है। तो आज की चर्चा में इतना ही। इसके साथ साथ एक और महत्वपूर्ण सूचना मैं आप सभी को देना चाहूँगा कि StudyIQ IAS टीम के जरिए कई सारी महत्वपूर्ण बैचेस की शुरुआत की गई है। यदि आप इन बैचेस से जुड़ना चाहते हैं तो जल्द से जल्द आज ही इनरोलमेंट लीजिए और इसके ज़रिए आप अपनी जीएस की तैयारी को और बेहतर से बेहतर कर सकते हैं। जो मैंने आपको जीएस को पढ़ने समझने का अभी तरीका बताया है, निश्चित तौर पर इन तरीकों को इन बैचेस के ज़रिए, इन फाउंडेशंस कोर्स के ज़रिए भी फुलफिल किया जा रहा है। यदि दोस्तों आप हिंदी बैच से जुड़ना चाहते हैं, ऑनलाइन बैच से जुड़ना चाहते हैं, तो इसके लिए आप दिलीप लाइव कोड का ही इस्तेमाल करते हुए मात्र सत्ताईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। अभी इस कोर्स की शुरुआत हो चुकी है शाम में छः बजे से और इसमें एडमिशन की जो अंतिम तारीख है 9 मई है, यानी कि आज ही इसमें एडमिशन क्लोज हो रहा है। तो जल्द से जल्द इस कोर्स को ज्वाइन कीजिए दिलीप लाइव कोड का इस्तेमाल करते हुए। और यदि आप में से कोई ऐसा विद्यार्थी है जो कि ऑफलाइन बैचेस में एडमिशन लेना चाहता है और वह चाहता है कि हम जीएस की कंप्लीट तैयारी ऑफलाइन माध्यम से करें, तो इंग्लिश माध्यम में जो ऑफलाइन बैचेज है उनकी शुरुआत होने वाली है 27 मई से और इसके बाद एक और बैच की शुरुआत होने वाली है 17 जून से, और इसके लिए भी आप दिलीप लाइव कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए जो फ़ी है वो है ninety nine thousand nine तो इसमें से चाहे ऑफलाइन बैच हो चाहे वो ऑनलाइन बैच हो, इनमें से जो भी बैच आप ज्वाइन करना चाहते हैं उसमें आपका स्वागत है। और आप इसके लिए केवल दिलीप लाइव कोड का इस्तेमाल करते हुए इस बैच में आराम से एडमिशन लेते हुए अपनी तैयारी को और बेहतर बना सकते हैं। मिलते हैं किसी और टॉपिक में किसी और महत्वपूर्ण चर्चा के साथ। अपना ख्याल रखिए। All the best.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.